ओम सिरीगनी सैनम दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नवंबर सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि हद इन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ती के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके धन्यधान प्राप्ती के उदेश्यों की आज पूर्ती हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदभुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रोश सम्मंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रति एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती है विध्यारतियों को भी किसी कमपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी सम्बंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जी हदोस्तो आज भाग्य आपके पक्ष में है पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्य होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें दोस्तो साथ साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती है जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परन्तु जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्पूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप ला अधिक केंदरित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदाएक साबित होगा कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक हैं आज कोई पेमे साथ फैमिली गयट टूगैधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे इसलिए अपने व्यस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्य भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरण खुस नुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विदियों में छोटी छोटी परिसानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छ रहेगा जहां दोस्तो आज वैवसाइक गति विदि पर पैनी नजर रखें लापरवाई की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंग का है नौकरी पैसा वाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं हल होंगी नौकरी पैसा व्यक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आधार पर तरक्की के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अंजान व्यक्ति से अचाना के घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वेवसाइक गति विदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नौकरी पैसा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्च रखता है वे ध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उच्चित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सौस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश्चे निरवत्र होने के बाद पीपल के वरक्ष की छाया में खड़े रहकर लोहे के बरतन में जल, चेनी, घी, तथा दूद मिलाकर पीपल के वरक्ष की जड़ में डालें या दोस्तो ऐसा करने शे मा लक्ष्मी बहुत जल्द प्रसन होंगी और आपके घर में लंबे समय तक शुक्षम्रदी बनी रहेगी और घर में लक्ष्मी का वास होगा जा दोस्तो आप इस प्रकारिस उपाय को वश्च करें आपको वश्च ही विसेस लब प्राप्त होगा तुस्तुमा लक्षमी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैमा लक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद